अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel World Reviewer. Finally वो वीडियो आ गई है, वो बस आ गई है जिसका तमाम ही लोगों को शिद्दत से इंतज़ार था। Daewoo express की new sleeper bus, अब तक की Daewoo की सबसे एक्सपेंसिव, सबसे luxurious sleeper bus B H one twenty double class prime category में आती है। डबल क्लास प्राइम कैटेगरी की बस इंट्रोड्यूस करवा ली गई है, जो कि पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची और पाकिस्तान के दूसरे बड़े शहर लाहौर के दरमियान चल रही है। इसमें आप आराम से बेड पर लेट कर सफ़र कर सकते हैं। तो ये आप कुछ इसका इंटीरियर चेक कर, करें। यहाँ पर आपको फ्रिज भी अवेलेबल है, आप इसके अंदर ठंडा पानी अवेलेबल होता है, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह अवेलेबल होती है, बस होस्टेस की तरफ से सर्विस प्रोवाइड की जाती हैं। तो रोत रात को ग्यारह बजे निकलती है और इसको लॉन्च हुए हुए सिर्फ और सिर्फ चार दिन हुए हैं। चार दिन पहले ये बस स्टार्ट हुई है। तो ये आप इसका लुक देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपको एक साइड पर double bed और एक साइड पर single bed देखने को मिलेंगे। ये लेफ्ट साइड पर आप देख सकते हैं double bed है और हर बेड के साथ आपको तकिया भी अवेलेबल है, एलसीडी भी अवेलेबल है और आप आप पर्दा भी आगे करके आराम से अपना लेट कर सफ़र कर सकते हैं। नीचे भी सीट्स हैं, ऊपर भी सीट्स हैं। तो टोटल इनकी 24 सीट्स हैं। टू बाय वन का सिस्टम है, एक साइड पर दो सीट्स हैं और एक साइड पर एक सीट है। Daewoo express की ये sleeper bus ग्यारह बजे सोहराबकोट बस टर्मिनल से निकलती है और नेक्स्ट डे शाम के टाइम पाँच बजे तक आप लाहौर पहुंच जाएंगे। तो तकरीबन पंद्रह से साढ़े पंद्रह घंटे का सफ़र होता है और इसके अंदर आपको खाना भी प्रोवाइड किया जाता है, एक टाइम का refreshment प्रोवाइड की जाती है, free cold drink, free पानी प्रोवाइड किया जाता है और इसके साथ ही एलसीडी भी अवेलेबल होती है। तो आप अपनी मर्जी की मूवीज़, ड्रामास और इस्लामिक कंटेंट उस पर देख सकते हैं। आपको रिमोट कंट्रोल प्रोवाइड कर दिया जाता है। ये ऊपर की साइड पर आप लाइटनिंग भी देख सकते हैं। रात का टाइम हो रहा है लेकिन लाइटनिंग इतनी खूबसूरत की गई है कि तमाम बस चमक रही है। और इसके अलावा एयर कंडीशन बड़ा ज़बरदस्त वर्किंग कर रहा है, क्योंकि ये जो Daewoo express की जो प्रीवियस sleeper bus थी उससे बहुत ज़्यादा अपग्रेडेड है। इसके पीछे की सीट्स देखें आप कितनी खूबसूरत हैं। ये वो सीट्स होती हैं कि हर पैसेंजर इसको यूज़ कर ले कर सकता है, इसकी कोई स्पेसिफिक टिकट्स नहीं होते, ये ओपन होते हैं। यानी जो भी sleeper bus का टिकट बुक किया हुआ है, कोई भी मुसाफिर अगर थक गया है लेट लेट कर, वो यहाँ पर आकर बैठ कर किताबें पढ़े, मोबाइल यूज़ करे, बाहर देखे, उसकी अपनी मर्जी है। और मज़े की बात यह है, इनके लिए भी यहाँ पर एलसीडी अवेलेबल है। यानी आप अगर बैठना चाहते हैं नीचे जाकर, पीछे जाकर, तो आराम से बैठकर वहाँ पर भी रिमोट से आप एलसीडी पर कॉन्टेंट देख सकते हैं। तो ये बड़ी ज़बरदस्त फैसिलिटी है। मुझे याद है कि मैंने Daewoo express sleeper bus में सफ़र किया था, पीछे भी आराम से मैं बैठता था, आगे भी सफ़र कर रहा था। दो दफ़ा मैं सफ़र कर चुका हूँ पुरानी वाली Daewoo express sleeper bus में। जो ये वाली sleeper bus है ये तो बहुत ही ज़बरदस्त है, इसकी तो क्या ही बात है, मैं क्या कहूँ कि मैं हैरान हो गया हूँ कि पाकिस्तान में इस तरह की बस इंट्रोड्यूस करवाई गई है। तो ये देखिए आप इसका लुक कितना ज़बरदस्त आ रहा है और इसमें सफाई सुथराई का बहुत ख्याल रखा गया है। शीट्स जो है बहुत ही साफ़ सुथरी हैं और इसके अलावा एलसीडी में कंटेंट भी बड़ा अच्छा है, आप रिमोट से इजीली कंट्रोल कर सकते हैं। पर्दे की फैसिलिटी है, आप सफ़र स्टार्ट करें, पर्दा आगे करके आप आराम से सफ़र कर सकते हैं। और ऊपर जाने के लिए स्टेयर्स भी अवेलेबल हैं। फीमेल्स के लिए बड़ा ज़बरदस्त और सिक्योर इन्वायरमेंट है, क्योंकि Daewoo express की जो बसेज होती हैं सिर्फ और सिर्फ अपने टर्मिनल्स पर रुकती हैं। और इसके अलावा जो ट्रेन में काफ़ी इशूज़ आते हैं कि तकिया अवेलेबल नहीं होता, इधर आपको तकिया भी मिलेगा, इधर आपको refreshment भी फ्री मिलेगी, इधर आपको खाना भी फ्री मिलेगा और इसके साथ ही आपको बाकी सारी फैसिलिटीज़ भी मिलेंगी। इंटरटेनमेंट की भी वो फैसिलिटीज़ मिलेंगी जो बाकी बसेस में अवेलेबल नहीं होती। और इसका एक अच्छा चीज़ यह है कि ऊपर वाली सीट्स भी बहुत ज़्यादा कंजस्टेड नहीं है, बहुत ज़बरदस्त है ऊपर वाली सीट्स भी। पुरानी वाली डाइवो स्लीपर में ऊपर वाली सीट्स में थोड़ी सी नीचे वाले के मुकाबले में कंजस्टेड थी, जबकि इसकी नीचे वाली सीट्स भी बड़ी हैं और ऊपर वाली भी। तो आपको इस चीज़ की कोई टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है कि आपका टिकट नीचे वाली सीट का है या ऊपर वाली सीट का है। तो इसने ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। और Daewoo express की sleeper bus चौबीस सीटर है, टू बाय टू बाय वन का सिस्टम है। लेफ्ट साइड पे जितने भी सीट्स हैं वो डबल बेड्स हैं और राइट साइड्स पे जितनी भी हैं वो सिंगल बेड हैं। तो आप अपनी मर्जी से चूज़ कर सकते हैं आपको किस में सफ़र करना है और किस वाली कैटेगरी में सफ़र करना है। अगर आप फैमिली के साथ हैं तो आप लेफ़्ट साइड वाली सीट्स बुक कर लें और अगर आप सिंगल हैं तो आप राइट साइड वाली सीट्स बुक कर सकते हैं। Daewoo express sleeper bus वो बस है जिस पर मैं तीन दफ़ा सफ़र कर चुका हूँ पुरानी वाले Daewoo express sleeper bus में, और उस टाइम भी सफ़र कर चुका हूँ जब उसका किराया 6500 होता था, 2018 के एंड की बात है। वो बहुत पहले से चल रही थी लेकिन उस टाइम मैंने वीडियो नहीं बनाई थी। लेकिन ये वाली जो Daewoo express sleeper bus है इसका किराया सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार है। और ये आप देख सकते हैं इस तरह का कॉन्टेंट भी आपको देखने को मिलेगा एल के अंदर। तो आप एल के अंदर इस्लामिक कॉन्टेंट भी देख सकते हैं, मूवीज़ वगैरह भी हैं, एंटरटेनमेंट है, सारा कुछ अवेलेबल है। और ये पीछे की सीट्स देख सकते हैं, इसकी जो पीछे वाली सीट्स हैं वो पुरानी वाली Daewoo express स्लीपर से बहुत ज़बरदस्त है, क्योंकि एक न्यू मॉडल है, बी एच वन ट्वेंटी है, एक न्यू डबल क्लास का प्राइम का मॉडल है, इसलिए इसमें जो चीज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा अपग्रेडेड हैं और बिल्कुल 2021 को देख देख कर बनाई गई है कि इस साल में किस तरह की बसेज होनी चाहिए। तो ये जो बस है इसने आ, मैं बहुत ज़्यादा इसको एक्साइटेड हूँ इसको देखकर, और जैसे ही मेरा कोई प्लान बनता है Karachi से लाहौर का मैं इस पर ज़रूर सफ़र करूँगा और अब तो बार बार इसी पर करूँगा, क्योंकि जो आ, आ, मेरा जो एक बस आ, बस के साथ एक जो मोहब्बत है, बहुत ज़्यादा सफ़र करता हूँ, उसमें इस तरह की बसेज आए हैं तो ये कभी सोचा भी नहीं था, इतनी एक्साइटमेंट हो रही है बस देखकर कि इस तरह की बसेस भी पाकिस्तान में प्रोवाइड कर दी गई हैं। तो Daewoo express ने हर दफ़ा कुछ यूनिक किया है, इस दफ़ा तो इन्होंने धमाका ही कर दिया है, क्योंकि इनकी ऑलरेडी sleeper bus इंट्रोड्यूस थी तो कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि एक नई sleeper bus निकालेंगे। ऑलरेडी पुरानी वाली sleeper bus भी चल रही है और ये वाली sleeper bus भी चल रही है, तो अब इनकी रेगुलरली यानी पूरा हफ्ता इनकी sleeper buses चलती रहेंगी, कभी ये चलेगी, एक दिन ये चलेगी, एक दिन दूसरी वाली पुरानी वाली। तो ये आप इसका एक्सटीरियर देख सकते हैं, ये डेवो की ब्रांडिंग देख सकते हैं, बड़ी खूबसूरत एक्सटीरियर भी है। ये आप इसका एक्सटीरियर देख सकते हैं, बड़ा खूबसूरत एक्सटीरियर है। पाँच हज़ार रुपये इसका किराया है, जैसे कि मैंने बताया इसके अंदर एक टाइम की आपको refreshment दी जाएगी, एक टाइम का खाना फ्री प्रोवाइड किया जाएगा और इसके अलावा जो है आपको कोल्ड ड्रिंक्स प्रोवाइड की जाएगी, मिनरल वाटर प्रोवाइड की जाएगी और इनका खाना अक्सर sukkhur terminal पर प्रोवाइड किया जाता है। तो आपकी ये जर्नी पंद्रह घंटे की होगी, आप रात सोते हुए गुजारें आराम से, आपको refreshment दे दी जाएगी रात के टाइम ही, फिर आप आराम से सोकर गुजारें, फिर क्या नाम है आप खाना खा सकते हैं, सुबह के टाइम आपको प्रोवाइड किया जाता है, जो भी टाइमिंग होंगे उसके हिसाब से। फिर आप दोपहर से शाम तक आप पहुँच जाएंगे। इसके दरमियान ये जगह जगह रुकती है, हैदराबाद हो गया, sukkhur हो गया, मोरो हो गया और इकबालाबाद हो गया, फिर उसके बाद जाकर ये लाहौर लाहौर में डायरेक्ट इसका आखिरी स्टॉप है। तो कुछ लोग बहुत ज़्यादा इश्यूज़ ये ज़ाहिर करते हैं कि वॉशरूम्स नहीं होते हैं। तो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बताता हूँ, मैं अट्ठारह साल से सफ़र कर रहा हूँ, फैमिली के साथ सफ़र कर रहा हूँ, अब्बू, अम्मी, सिस्टर्स, ब्रदर्स और वाइफ, हर तरह के मैं यानी कंप्लीट फैमिली के साथ सफ़र कर चुका हूँ। मुझे आज तक एज सच कोई इशू फेस नहीं किया मैंने, क्योंकि जो डाइवो की सर्विस होती है वो बहुत प्रोफेशनल होती है। बाकी कंपनीज़ की हम कोई गारंटी नहीं दे सकते, लेकिन डाइवो में कभी ऐसा इशू नहीं आता कि आपको इस तरह का एटीट्यूड देखने को मिला। इनके टर्मिनल्स होते हैं जगह जगह, दो दो घंटे बाद इनके हर टर्मिनल दो तीन घंटे बाद रुक रही होती है। उधर बड़ा सफाई सुथराई का ख्याल रखा जाता है, उधर वॉशरूम्स अवेलेबल होते हैं, उधर refreshment अवेलेबल होती है, उधर खाने की चीज़ें अवेलेबल होती हैं। तो डाइवो का एक अलग ही नाम है और Daewoo express ने ये new sleeper bus बना निकाल कर तमाम ही बस कंपनीज के लिए शदीद किस्म का कंपटीशन क्रिएट कर लिया है। क्योंकि अभी मैं पता करके आया हूँ, कोई टिकट अवेलेबल नहीं है, टिकट यूं करके बुक हो रहे हैं, चौबीस सीटें और पता ही नहीं चलता कब चौबीस सीटों का टिकट बुक हो रहा है। तो अगर आपको इसके सफ़र करना है तो आप ट्राई करें कि लाजमी आप आ, इनकी ऐप में पहले ट्राई करें, वहाँ से टिकट बुक करके रिज़र्व करके फिर जाकर आप आ, वहाँ पर पेमेंट करें या इस तरह का कोई ऑनलाइन पेमेंट कर लें, क्योंकि इनके टिकट्स मिलना अब बहुत मुश्किल हो गया है। लोगों का इस कदर ज़बरदस्त रुझान जा रहा है Daewoo express sleeper bus की तरफ कि बाकी कंपनीज के लिए बहुत मुश्किल क्रिएट कर दिए इन्होंने। अच्छा, इनका एक और जो अच्छी बात होती है, मैंने sleeper bus पर सफ़र किया हुआ है, आप एसी अपनी मर्ज़ी से कंट्रोल कर सकते हैं, आराम से कंट्रोल करें और पर्दा आगे कर लें। अगर आपको कम करना है तो कम कर लें, ज़्यादा करना है तो ज़्यादा कर लें। वरना नॉर्मल बसेस में क्या मसला आता है कि वो तमाम ही का एक ही जैसा हो जाता है, क्योंकि ओपन होती है, ज़ाहिर सी बात है, तो वो फिर आपको अपने हिसाब से एडजस्ट नहीं कर सकते। यहाँ पर अगर आप डबल पे सफ़र कर रहे हैं तो अपने पेरेंट्स के साथ या वाइफ के साथ, फैमिली के साथ, जिसके साथ भी सफ़र कर रहे हैं, आप डबल सीट बुक कर सकते हैं और आप आराम से आगे पर्दा करके सो सकते हैं, तो कोई तंग नहीं करता आपको। या वरना नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मल बसेज में बार बार आकर कभी कोई चीज़ मांग रहे हैं, कभी कोई कुछ मांग रहा है, तो इसमें ये उस तरह का सिस्टम नहीं है। इसमें बहुत प्राइवेसी का ख्याल रखा गया है। आप आराम से अपने double bed पर सफ़र कर सकते हैं, पर्दा आगे कर लें तो कोई भी आपको तंग नहीं करेगा, ना ही आपका जो बस होस्टेस है वो बार बार आकर कंफर्म करेगी आपको क्या चाहिए, आपको क्या नहीं चाहिए। आप ऊपर बटन होता है, हर सीट के ऊपर एक बटन है, वो आप बटन प्रेस करेंगे तो बटन जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो आपके बस होस्टेस हाजिर हो जाएगी, तो वो आपको जो भी आपकी जो भी आपको कोल्ड ड्रिंक चाहिए, जो भी चाहिए वो आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। और रिमोट वगैरह आपको शुरू में ही प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ये आप देख सकते हैं स्क्रीन्स, तो आप जैसे ही रिमोट ऑन करेंगे तो आप अपनी मर्जी का कंटेंट उसके थ्रू देख सकते हैं। हेडफोन्स प्रोवाइड कर दिए जाएंगे तो आप हेडफोन्स के थ्रू देख सकते हैं। इसके अलावा तकिए आपको बड़े ज़बरदस्त किस्म के प्रोवाइड किए जाते हैं, तो आपको घर से तकिए लाने की ज़रूरत नहीं है। आ, ये ट्रेन में बहुत ज़्यादा इशूज़ आते हैं इस तरह के, ट्रेन में मैंने बहुत सफ़र किया है, उधर बहुत ज़्यादा इशूज़ आते हैं। तो मेरे ख्याल से ट्रेन से तो बहुत बेहतर है, बहुत बहुत ज़्यादा बेहतर है Daewoo express sleeper bus. Train में मैं बहुत सफ़र कर चुका हूँ। Sorry for train audience, train के बहुत ज़्यादा लोग लवर होते हैं, मैं मानता हूँ, मैं खुद भी बाज़ों का ट्रेन में सफ़र करता हूँ, लेकिन मेरे लिए क्या चीज़ इंपॉर्टेंस है कि टाइम पर निकलती है, टाइम पर पहुँचती है, पंद्रह घंटे में पहुँच जाती है और सिर्फ और सिर्फ पंद्रह घंटे में पहुँचती है। ट्रेन में कभी कभार बीस घंटे में पहुँचती है, कभी चौबीस घंटे में, कोई आपको फिक्स नहीं होता। उसके बाद आप उधर जाओ, स्टेशन जाओ, तो वो बड़े इशूज़ आते हैं।
और उसके बाद उनके कोई टाइमिंग्स फिक्स होते नहीं है। इसमें ये होता है कि मैं बसेस में इसलिए भी सफ़र करता हूँ, इनमें एंटरटेनमेंट बहुत ज़्यादा होती है। अगर पूरी रात भी मैं जागते हुए गुजारी थी मैंने डाइवो स्लीपर में, बीच में सोया भी था, लेकिन ज़्यादातर जो है मैं क्या नाम है मेरे मेरा यही होता है प्लान कि मैं जाग जाग कर गुजारूँ, क्योंकि मुझे जो है शौक़ होता है कुछ देखे, कोई इंटरटेनमेंट वगैरह, मूवीज़ हो गई, सॉन्ग्स हो गए और कंटेंट हो गया, आराम से आप देखते हुए जाते हो। तो इसमें ये फैसिलिटीज़ होती हैं जो कि ट्रेन में आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलती। और उसके साथ इसके फ्री refreshment भी प्रोवाइड की जाती है, आपको एक business class की कैटेगरी की आपको सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है, एक प्रोटोकॉल दिया जाता है बेसिकली आपको इस Daewoo express sleeper bus में। बाकी एक और ये होता है कि आपको बटन्स ऊपर होते हैं आपकी सीट में, आप लाइट को ऑन करें, अपनी केबिन की लाइट बंद कर दें, वो आपकी मर्ज़ी होती है। इसलिए इस तरह का कॉल का ऑप्शन होता है, बस होस्टेस को कॉल कर लें अगर कोई इशू है। उसके अलावा पर्दा आप आगे कर सकते हैं, आपको refreshment रात के टाइम ही प्रोवाइड कर दी जाएगी, उसके बाद आप पर्दा आगे करके सो सकते हैं आराम से। आ, बेशक कोई भी टर्मिनल आए, आपने उतरना है तो उतरे, वरना सो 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 रहे हैं तो सोते हुए गुजारे आराम से। और इसमें बिल्कुल भी झटके नहीं लगते, क्योंकि अब जो है sukkhur से Multan की मोटरवे कंप्लीट हो चुकी है, Karachi से Hyderabad की मोटरवे है। तो मैंने रात को सफ़र किया हुआ है, इसमें मुझे रात का सफ़र पता है कि कैसा होता है, बिल्कुल भी कोई इशू नहीं आया। और जो बेड था वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल था। आ, मैं ऑलरेडी सफ़र कर चुका हूँ। ये वाली जो है इसमें क्या डिफरेंस है, ये तो मज़ीद बेहतर है। ये बी एच वन ट्वेंटी है, वो पुरानी वाली बस जिसमें मैंने सफ़र किया था वो बी एच वन वन सिक्स थी। तो उस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, दोनों जर्नीज़ का दे रहा हूँ। दो दफ़ा मैं सफ़र कर चुका हूँ, वैसे तो मैं टोटल तीन दफ़ा कर चुका हूँ, लेकिन दो दफ़ा मैं वीडियोस बना चुका हूँ अपनी जर्नी की। तो वो वीडियोस भी देख लें तो आपको आइडिया हो जाएगा कि जर्नी के दौरान क्या क्या फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा रही हैं। उसमें और इसमें ये डिफरेंस है कि इसमें सीट्स बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हैं। इसमें जो है जो एक बस है वो न्यू कैटेगरी की है, प्राइम कैटेगरी है, बहुत ही हाई फाई क्लास है, और बस का इंटीरियर भी अच्छा है, एक्सटीरियर भी अच्छा है, और बस में और भी काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं जो उसमें नहीं थी। क्योंकि ये एक न्यू बस इंट्रोड्यूस करवाई है इन्होंने, इसलिए इसके अंदर थोड़ी ज़्यादा फैसिलिटीज़ हैं। अगर आप इसका टिकट बुक करना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली Daewoo express के टर्मिनल विजिट कर सकते हैं, सोहराब कोट या ठोकर नियाज़ लाहौर में। और इसके अलावा आप मोबाइल ऐप से भी बुक कर सकते हैं। अगर आप मोबाइल ऐप से टिकट बुक करने का तरीका जानना चाहते हैं तो मेरी वीडियो देख सकते हैं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, मैंने पूरा लाइव तरीका बताया है। अब तक के लिए इतना ही। हम उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुई होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल हुई है तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें, ताकि वो भी इस Daewoo express sleeper bus में आराम से लेट कर सफ़र कर सकें। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।